जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। Unique study with Ajay YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्यारे साथियों RPSC College lecturer की जो वैकेंसी है उसके बारे में। बहुत लंबे समय से इंतजार कर रहे होंगे कि आरपीएससी की कॉलेज लेक्चर की वैकेंसी कब तक आएगी और किस किस सब्जेक्ट से वैकेंसियाँ आने वाली हैं, किस सब्जेक्ट से कितनी वैकेंसियाँ आने वाली हैं, इन सभी के ऊपर आज मैं आपको बिल्कुल डिटेल से बताने वाला हूं प्यारे साथियों। बस अब कुछ ही समय बचा हुआ है आपके पास, फिर नोटिफिकेशन आ जाएगा। और एक तरीके से समझो प्यारे साथियों, ये आपके पास हो सकता है अंतिम मौका हो जिसमें आपको रिटर्न एग्जाम देकर असिस्टेंट प्रोफेसर या कॉलेज लेक्चर बनने का मौका मिले। बाकी अगली बार तक हो सकता है कि यूजीसी रेगुलेशन 2018 को लागू कर दिया जाए। अब की बारी बड़ी मुश्किल से बचे, अदरवाइज अब की बारी पूरे पूरे चांस हो रहे थे कि यूजीसी रेगुलेशन 2018 को लागू करेंगे। बाय चांस लागू हो जाता तो ये जो एग्जाम देकर लगने का मौका है ना, ये छिन जाता। पता नहीं फिर तो नौकरी के कौन लगता, किसी को कुछ नहीं पता चल पाता। तो प्यारे साथियों, आपके पास ये एक तरीके से अंतिम मौका है एग्जाम देकर असिस्टेंट प्रोफेसर बनने का। और आरपीएससी में अब की बार बहुत ही अच्छी खासी संख्या में असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी आने वाली है। अब तक का रिकॉर्ड है, अब तक की सबसे ज्यादा वैकेंसियां आ रही हैं अब की बार। तो यदि आप अब की बार का ये मौका भी खो देते हो ना, तो समझो प्यारे साथियों आपने जिंदगी का सबसे सुनहरा मौका खो दिया। अब यहाँ पर हम सब्जेक्ट वाइज बात करते हैं कि किस सब्जेक्ट से कितनी वैकेंसियां आने वाली हैं। और प्यारे साथियों, इसका नोटिफिकेशन कब तक आ सकता है, तो पूरे पूरे चांस हैं अगले महीने तक, मतलब जून लास्ट तक आपको इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, क्योंकि सेट की फाइनल आंसर की आ चुकी है। अगले 10 से 12 दिन में सेट का रिजल्ट आ जाएगा, उसके 15-20 दिन बाद में आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर का नोटिफिकेशन आ जाएगा। और पिछली वाली जो भर्ती थी उसमें प्यारे साथियों हमने थर्ड पेपर का और ज्योग्राफी का बैच चलाया था। अब की बार भी नोटिफिकेशन आते ही हम थर्ड पेपर का और ज्योग्राफी का बैच चलाएंगे, जबरदस्त तरीके से, शानदार तरीके से तैयारी करेंगे और बहुत गजब के मार्क्स के साथ हम कॉलेज लेक्चर का एग्जाम क्वालिफाई करेंगे। रिटर्न में इतने मार्क्स लेके आएंगे जिससे कि इंटरव्यू के लिए हमें डरना ना पड़े, चाहे फिर आपका सब्जेक्ट ज्योग्राफी हो, फिर चाहे आपका थर्ड पेपर हो राजस्थान जीएस का। तो प्यारे साथियों, एक बार हम बात कर लेते हैं। देखो, चित्रकला से 35 वैकेंसी है, अर्थशास्त्र से 103 वैकेंसी है, अंग्रेजी से एक सौ तिरपन वैकेंसी आने वाली है, भूगोल से 150 आएंगी, जीपीईएम से एक वैकेंसी है, हिंदी से 214 वैकेंसी आएंगी, इतिहास से 177 वैकेंसी आएंगी, गृह विज्ञान से उनचालीस वैकेंसी है, जैनालॉजी से एक वैकेंसी है, संगीत से 4 वैकेंसी है, संगीत कंठ से 12 वैकेंसी, पुस्तकालय विज्ञान से एक वैकेंसी, दर्शन शास्त्र से 11 वैकेंसी, राजनीति विज्ञान से एक सौ इक्यासी वैकेंसी, मनोविज्ञान से 10, लोक प्रशासन से 45 वैकेंसी, राजस्थानी से 6 वैकेंसी, संस्कृत से क्षेत्र वैकेंसी, सिंधी से तीन, समाज शास्त्र से अस्सी वैकेंसी, उर्दू से चौबीस वैकेंसी, वनस्पति शास्त्र से सत्तर वैकेंसी, रसायन शास्त्र से इक्यासी वैकेंसी, भूगर्भ शास्त्र से छह वैकेंसी। इसके अलावा प्यारे साथियों, गणित से तिरपन वैकेंसी, भौतिक शास्त्र से साठ वैकेंसी, प्राणी शास्त्र से चौसठ वैकेंसी, एबीएसटी से छियासी वैकेंसी, व्यवसायिक प्रशासन से इकहत्तर वैकेंसी, ईएएफएम से सत्तर वैकेंसी, विधि से पच्चीस वैकेंसी, पंजाबी से एक वैकेंसी, कृषि से सोलह वैकेंसी, सैन्य विज्ञान से एक वैकेंसी, व्यवहारिक कला से पांच वैकेंसी, पेंटिंग से पांच वैकेंसी, मूर्ति कला से चार वैकेंसी, कला इतिहास से दो वैकेंसी, संग्रहालय विज्ञान से दो वैकेंसी, तबला से दो वैकेंसी और वायलिन से दो वैकेंसी। इस तरीके से टोटल इकतालीस सब्जेक्ट्स हैं जिनसे उन्नीस सौ बावन वैकेंसी आ रही है। तो प्यारे साथियों की आपके लिए बहुत ज़्यादा सुनहरा मौका होने वाला है असिस्टेंट प्रोफेसर बनने का। और यहाँ पर थर्ड पेपर का बैच शुरू हो चुका है जिसमें राजस्थान का कंप्लीट सिलेबस करवाया जाएगा। करंट अफेयर के ऊपर बहुत स्पेशली तरीके से फोकस रखा जाएगा, क्योंकि जो थर्ड पेपर होता है प्यारे साथियों पचास नंबर का होता है और ओवरऑल आपको सिलेक्शन में इसी का सबसे मेन रोल होता है। ठीक है, जो सिलेक्शन की भीड़ है उसे अलग करने का काम ये करता है और इसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं करंट अफेयर के। तो कॉलेज लेक्चर का जो थर्ड पेपर है उसका बैच स्टार्ट हो चुका है, आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो, बिल्कुल नॉमिनल चार्ज है, बिल्कुल नाम मात्र चार्ज है। और यदि आपका सब्जेक्ट ज्योग्राफी है, आप ज्योग्राफी से असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हो, इस वैकेंसी में रिटर्न के एग्जाम में बहुत गजब का स्कोर करना चाहते हो, तो प्यारे साथियों आप ज्योग्राफी का बैच ले सकते हैं। ध्यान रखना दोनों पेपर पर बिल्कुल बराबर फोकस रहेगा। कंपेरेटिव सेकंड पेपर पर ही हम ज्यादा फोकस करेंगे, क्योंकि जो सेकंड पेपर है ना ज्योग्राफी का, वो आपको भीड़ से अलग करने का काम करेगा। फर्स्ट पेपर पर सभी का फोकस रहता है, सभी का तैयार रहता है, लेकिन हम फर्स्ट पेपर को तो करेंगे लेकिन सेकंड पेपर को भी हम बहुत गजब तरीके से तैयार करेंगे, जिससे कि रिटर्न में हमारा इतना स्कोर हो जाए कि इंटरव्यू के लिए हमें बिल्कुल भी डरना ना पड़े। तो बस अब कुछ समय बचा हुआ है आपके पास, फिर नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो अब लापरवाही मत बरतो, अंतिम मौका आपके पास रिटर्न एग्जाम देकर असिस्टेंट प्रोफेसर बनने का। और बाकी आप बैच लेना चाहते हो तो ये मेरे कॉन्टैक्ट नंबर है जिस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों।